कि दरइब्लाफ से मफी से मिलता था माधा जी से ऑर इसलीए कि न में मतलब कि हम ने बटा करें कि दो आगे का मतलब क्ला प्रक्राइब ऑफने यहां विद्टे हैं और तक है कि वह मैं हिसे दो वेटाता यह बूप यहां फुर के बाद मैंने अपनी बॉड़ी कैसे बनाई मैंने सब कुछ पुलिस प्रशासल का भी वैसे काफी अच्छा सपोर्ट मिड़ रहा है सर तिरंगा आपके साथ साथ चलता है इसका कोई दान और मेरी शान यह यह सर यह जो तिरंगा है सर आप सभी को किनौर अब तक पेज में हार्दिक स्वागत है जैसे कि आप सभी को पता है कि पिछले पंद्रा दिनों से हमारा किनौर अब तक पेज जो है है को चुका था और इसके लिए काफी दिनों से हम जो मशक्कत कर रहे थे आप सभी का प्यार और हिमाचल परदेश के पुलिस और हमारे किनौर के पुलिस और फेशवुक के जो टीम के दारा जो है बड़ी मुशक्कत से आज हमारा किनोर अब तक प्रेज खुल चुका है तो इसके लिए आप सभी का आभार आप सभी का प्यार बना रहे और यूं ही हमें आशिरवाद मिलता रहे हमारा मकसद रहता है हमारे पेच के दौरा जो समाज के गतिविदियों को आप तक लेकर आना ह हर्याली और खुशाली अपसोड हमारे मंगलवार को रहता है जिसमें हम शिक्षा स्वास्ते संबंदियादी जानकारी को लेकर आते हैं और आज हम हमारे सामने ऐसे शक्स है जिन्नोंने घरेलू उप्योग के द्वारा घरेलू जो है सामानों के द्वारा एक अनोखा जिम किया है और जिनका नाम है हमारे आधरनिय अरे कमल कान्त राणा जी फिकनस यूट्यूबर रामपुर से है और इनका चक्लोट गाउं से संब्द रखती है जिने राना दा वाइपर के नाम से शोशल मेडिया में हिमाचल में जानते हैं लोग तो राना दा वाइपर से मिलते हैं और उन से जानेंगे कि उनका ये जो अलग परकार का जिम बनाने का उदेशियर और इंक्यूपेर ना कहां से मिली और जिम में जिम करने से क्या लाब होत कि आपको तो पता है कि जब हम किसी चीज के आदी बन जाते और उसको बीच में छोड़ दे तो आपको नुकसान की होता है ऐसे कई सवालों को हम आज के अतिती के साथ जो है हम वारतलाब करेंगे तो मैं जितने भी किनौर अब तक पेज से जुड़ेवे दर्शकों को और जो हमारे वीवर्स है जो इस पेज को जो है देखते रहते हर रोज हर दिन तो उनको आभार पकट करता हूं और उनको नमन करता हूं इस पेज के द्वारा कि यह पेज खुल चुका है आप लोग तो प्यार और आशिरवात से और हम अपने काम करने के युग्य हो चुके हालंकि हमने किनोर अब तक चैनल दूसरा चैनल भी बनाया है जिसमें किसी प्रतार की अगर इस पेज में दिक्कत आती है तो उसमें जो है हम अपर सालन कर सके आप किनोर अब तक पेज और किनोर अब तक चैनल दोनों को फॉलो करते रहे कि दोनों में अलग-अलग बिश्यों पर ब्हुष्य में जो है काम होगा तो जली मिलते हैं फिट्नस जो है हमारे ट्रेनर से हमारे यूट्रीबर ट्रेनर से हमारे अधर्नियम शेयी कमल कांत राणा जी जिने कहते हैं राना दा वाइपर राना सर नमस्कार आपका किन और अब तक पेज में स्वागत है नमस्कार में की सर कैसे हैं आप बहुत बहुत थेंक्यू आपका मुझे अपने इस पेज पर बुलाने के लिए राना सर आप एक युवाओं के लिए पेज़ना के स्त्रोध है जिस परकार से आज के आदनी के दौर में युवा जो है नशे की और जा रहा है लेकिन आपने इस से अलग युवाओं में एक अलग परकार का जो है एनरजी और उत्सा लाने के लिए उनको नशे से दूर करने क जो है बहुत सारा जो है अपने जिम के द्वारा और आपने जो है अपने एक कराटे जिसमें आपने बताया उसके द्वारा भी आप जो है बहुत सारे काम जो है अपने एरिया में कर रहे हो और मुझे उमीद है आपकी इस अफसोर के द्वारा कि नौर के हिमाचल के अपने घर में इस परकार का जिम जो है त्यार पर करेंगे आपको जिम देंगे आपको ये देंगे तो इसलिए दो और दो आपने आप अपने घर अपने अपने प्रीवार के लिए आप जो है जिम तयार कर सकते हैं जरूरी नहीं कि किषी कर लेना इतना इन्वेस्ट करने की वह आशकता है आपके पास पर बहुत जगा हो और उस जगा में आप बहुत सारे चीजों को आप यह आउप कर सकते हैं जैसे कि अभी हमने आप आपको इस वीडियों में दिखाई क्योंकि कहते हैं कि जो बच्पन में आदमी करता है वही बहुश्य में बनता है कुछ ऐसे भी जो है देखने को मिलता है तो अपने स्वागत है आप थोड़ा सा बताएंगे सर अपना पूरा परीच्छे है जी सर बिल्कुट सर बिल्कुट सरु सबसे पहले मेरा आपके इस पेज की सभी जनता को मेरा तहँद से नमन सच नमन मेरा सभी को मैं कमल कांट राना बेसिकली रामपूर बुशहिर के एक छोटो से गाओं मेरा जो एरी आता है कुलू डिश्टिक में आता है चकलोड गाओं बोलते हैं मेरा जो एरिया आता है निर्मन तैसिल में आता है ये मैं आप सभी की जानकारी के लिए बता दूँ सोशल मीडिया पर मुझे सभी राना दावाइपर के नाम से जानते हैं यहां पर मैं एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा आप सभी को काफी सारे लोग पूछते हैं कि मेरे पीछे ये जो नाम लगा हुआ है राना के पीछे जो नाम लगा हुआ है दावाइपर मैं आप सभी की जानकारी के लिए बता दूँ यह जो दावाइपर है मैं रेंडी ओर्टन का सबसे बड़ा फैन हूँ और मुझे जो प्रेणा मिली है वो मुझे उन्हीं से मिली है डवी डवी के जो रैसलर है दवाइपर रेंडी ओर्टन, रेंडी के थौर्टन, आर्केो नाम से जने जाना जाता है तो उनसे ही मैं प्रेरिध हुआ उस टाइम से और साथ ही साथ मैं बताना चाहूंगा सबसे पहले मेरा जो एजूकेशन है मैंने मास्ट्री की हुई है इंग्लिश में मेरी में हुई है वो मेरी रामपुर बुशह से हुई है पीजी कॉलिज से तो इसके साथ जैसा कि आप सबी जानते हिए आप सभी ने देखा हुई कि किस तरह मैं किस तरह मैंने पूरे हिमाचल प्रदेश में गाओं का पहला घरेलु जिम बनाया हुआ है, तो बाकि आप सभी वो देख सकते हैं, मेरे योटीब चैनल पर आप सभी विजिट करके देख सकते हैं, राना दवाईपर आपको सर्च करना है, आप सकते हैं, बहुत बहुत बधाई सबसे तो युवाओं के लिए यह आपने य तो चलिए बढ़ाई आपके लिए वाइपार और आप आगे से आगे यूही बढ़ते रहे और आपकी पेरना युवाओं तक बच्चों तक जाता रहे क्योंकि जिम जो है एक किसी कहते ना कि यह जो बच्पन से लेकर किसी भी आउस्ता तक जिम कर सकते तो सब के लिए आप तो चलिए आप यह बताएंगे कि अभी आपकी एज बताएंगे अप पर अभी मेरे जो एज है अभी ट्वंटीयेट का होने वारा हो ख़ो फेशारे जुए अब कि कितने सालों से आप जो है जिम। जो चला रहे हो गाउं निट जो बनाने में एक एक चीज डंबल बनाने किया होगा कि यार ये कर क्या रहा है तो तो उसी टाइम से मेरे अंदर एक शौक जागा मैं क्या बोलते रेस्लिंग देखता था मैं तो रैंडी ओटन मेरा क्या उसको मैं फॉलो करता था मैं उस टाइम ऐसे देखते रहते थे तो मैं भी सोचता था कि मैं इनकी तरह बन हूँ उनकी तरह तो नहीं बन सके पर फिर मेरे अंदर एक ऐसा जोशा है कि मैं भी एक खुद की बोड़ी बनाऊं तो इसके बाद मैंने क्या किया अपने घर पर जैसे जैसे मे मेरे जो डंबल हुगरा है मैंने सोचा क्यों ना मेरे थोड़ी फाइनेशली मेरी थोड़ी कंडिशन अच्छी नहीं थी जिस वज़े से मैं जिम हुगरा यह चीजे में जॉइन नहीं कर सकता था तो स्टार्टिंग में शुरूआत में हमारे मार्चल की जबल होती है जिसे हम खुदा ही करते हैं वो मैंने वीडियो में भी बताई थी मेरी जो स्टार्टिंग हुई थी वो उसी चीज से हुई थी और आज भी मैं उस चीज को यूज कर रहा हूँ अपने जिम में में आज भी उस चीज को यूज कर रहा हूँ बहुत खुब देखे अगर आदमी में इनसान में लगन हो तो कुछ भी कर सकता है कहते कि हर आदमी में अपने शौक होते तो आपको एक जिम का शुरुआती दोर आपने बताया कि दिक्कते थी और जो है कुछ जो है होते ना मनी प्रॉलम थी इस प्रगार से आप जिम जिम लेकिन आपने यहां पर अब बगैर उसका जो एक कारणामा करके दिखाया है तो इसके लिए इसके लिए तो आप बहुत बहुत जो है पेड़ना के स्पूर्ट भी हो और यूँ आम के लिए बहुत बैतरी लेकिन लगभग कितने सान लगे एक एक चीज को संजोने के लिए जो आपने बनाए थे नहीं बिल्कु बिल्कु सर मैं बताऊंगे सर अभी एक एक चीज बताऊंगे सर मैं तो 2010 से अब आप खुद अंदादा लगा दीजी अभी तक मुझे 12-13 साल हो रहे है मुझे अभी म इस टाइम मेरा एपेंडिक्स का ऑपरेशन हो गया उसके बाद मुझे थोड़ा ऐसा लगा मतलब मेरी जो बॉड़ी है कि वो खराब हो चुपी आपको पता है यह सब जब एक चाप होते है पेट पूरी तरह बिल्कुल खराब हो जाता है पर उसके बाद मेरे अंदर जो ज स्टार्ट की थी तो उस टाइम से मैं अपने जो एप से सिक्स पैक्स होते हैं मतलब मैंनी चाहता था कि कभी मेरा पेट आगे आए तो वह चीज मेरा बिलकुल वह मैंने वीडियो भी डाली है मेरी यूटूब चैनल पर देख सकते हैं अपरेशन के बाद मैंने अपनी बॉड़ी कैसे बनाई मैंने सब कुछ अपने यूटूब पर डाला हुए एक एक चीज मैंने डाली हुए उसके बाद मुझे बहुत ही ज्यादा जुनून आया बॉड़ी बनाना के कि मुझे ये बॉड़ी बनानी है तो उसके बाद फिर मैं बहुत खुब बहुत बहुत बहुत्प स्वास्त्रिक ने नशा है और बहुत जब आपका ऑप्रेशन वाद कर लगता है तो जब आप apps बनाने के लिए काम कर रहे थे या फिर अपने शरीर को जो उस प्रकार में डाल रहे थे तो उसे में खिचाव होते से में आपको pain होती या नहीं हो रही थी कुछ इस पर आप बताएं एक और बात भी शेर करना चाहूंगा सबसे पहले starting में मुझे pain होती थी पर मैंने उस pain को feel नहीं किया मेरे दिमाग में सिर्फ यह बात थी कि मुझे वो apps बनाने हैं तो starting में मैंने मैंने सबसे पहले एक रसी पकड़ी और फिर मैं daily jumping करता था रोब jumping और फिर धीरे-धीरे मैं running करने लगा फिर cardio वाली exercise अलकी-अलकी daily का walk करने लगा तो फिर उसके बाद धीरे-धीरे मेरी body में automatically मतलब daily की जैसे-जैसे मेरी practice चलती गी तो उसके बाद फिर मेरे dumbbell औगरा जो भी है उस चीज़ को मैं फिर apply किया सका जी आपकी body को देखकर एक wrestler की तरह लगता है तो क्या इसके लिए आपने खाली gym से ही बनाया या भी कोई द्वाई भी किया है बिलकुर नहीं सर आज तक मैंने कोई भी आज तक मैंने ना ही कोई supplement लिया ऐसा कोई भी protein powder नहीं लिया सर जैसे क्या वो लेते हैं सर जिम में जो स्पेशली मिलते हैं सर आज तक मैंने सक कोई भी अप्लाई नहीं किया सारी जितनी भी इस body पर मैं आज तक यूज किया हूं सारी घरेलू चीज़े यूज किया हूं सरा नैचुरल चीज़े नैचुरल डाइट आपके जैसे एक महिला आप अपने ओपने जो है अपने जो है शरील्क सिर्भार के लिए डै या आपका आदः गंटा या शाम लगाते व्यास przy doEntre ऌनकी को देखना तो ऐसे में आप जो है तो इसके लिए क्या-क्या देखरेक करते इसे प्रकाल का मैंट रखने के लिए खान पान से लेकर कितना गंटा आप जिम करते हैं जिम करने के बाद जिम से पहले आपका खान पान कैसा है जिम के बाद का खान पान कैसा है लैंच में कैसा है और डिनर में कैसा है इस पर ज़रूर आप बताएं जी जी सर मैं बिलकुर बताना चाहूंगा सर सबसे बहले तो मेरा मॉर्निंग का जो शेडियूर रहता है जैसे मैं सोकर उठता हूं सबसे बहले मैं पानी पीता हूं पानी पीना हमारी बॉड़ी के लिए बहुत जारत जरूरी है इस्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग मोटे लोग है जितना वो ज़्यादा पानी पीएंगे उतने उनकी बॉड़ी रहेगी एक अच्छी बॉड़ी रहेगी और साथ इसाथ यदि आप उसमें वोटर लग नेमू पानी का यदि आप यूज करते हैं वो काफी अच्छी बात है वो यदि आप उसको यूज करना चाहते हैं किवेंकि उससे क्या होता है वो से हमारी बॉडी की जो गंदगी जो गई होती है अंदर. वो डीटॉक्स होती है उस चीज से. और एसके बाद जैसे मेरा मरूनिंग का मेरा جो मील्ड रहता है. तो वहां पर जैसे सब्से पहले मैं कभी दूद लेता हूँ. या कभी सबजी बनी है तो उस चीज़ को भी मैं लेता हूँ और इसके साथ-साथ मैं यहां पर बताना चाहूंगा इसपेशली यूद के लिए एक और्स भी लेता हूँ मैं और एक आज के टाइम में में एक प्रोटीन का यूद्स कर रहा हूँ वो प्रोटीन ऐसा कोई पौडर नहीं है वो और ची थरह आता है तो यदि आप भी उसे लेना चाहते हैं आप देख सकते हैं वो मेरे यूटीब चैनल पर रहे हैं उसे मैं अभी यूज कर रहा हूँ इसके साथ मेरा जो खाने में रहता है जैसे फूर्स होगे मतल meant जैसे मुझे जो चीजे मिलती है उसी चीज को में अफॉर्ड करता हूँ और जैसे लुट टाइम हो गया कभी गर में जैसे लसी बनिये तो उस चीज को भी मिलेता हूँ रोटियां वगरा मतलब एक सिंपल सा है है सर मेरा ऐसा कुछ भी नहीं है और डिनर को थोड़ा ऐसा करता हूं मैं जैसे और उन लोगों के लिए भी बताना चाहूंगा मैं जो लोग मोटे लोग है रात को हमेशा आप लाइट डिनर करें और हो सके तो उसमें थोड़ा आपका चावल की मात्रा हो कम करें और आपके रोटी मतलब एक डिनर आपका बिलकुल लाइफ रहना चाहिए तो इस तरह मैं अपनी डेली के रूटीन को फॉल्ल करता हूं अभी मैंने अपने यूट्व चैनल पर वो वीडियो भी डाली थी आप सभी उसे वेजिश करके देख सकत है उसमें कोई जो है मनाई नहीं है लेकिन कुछ खाने में परेज भी उसे जो आपको एफेक्ट करता हो जैसे खटा मिठा इस पर आप थोड़ा दा बताएं जी सर यहां पर मैं परेज की जैसे बातें बताना चाहूंगा जैसे ओली जो चीज़ें तीन चीज़ों को मैं टाफा जाता है जी यूआ पीड़ी और कुछ हमारे घर में या ब्रिद है या महिला है तो चाए ज्यादा पीते तो आप आपके जो अगर फिटनेस रखना चाहते तो क्या चाए जो है लाबदा है कि इस पर जूरूर बताएं जी सर बिलकुल बताना चाहूंगा सर मैं आप अगरती हा बनाए तो बड़के क्लीना चाहि रहते हैं को पताना मैं ऑपने इस प्रकूर के दो को जी दो सैंक झमें सरे आपको चीन जो जासे दो एक पता भी करना चाहिता हुआ आपने एक गदा बनाया था जो सिमेंटेट का तो आप यह बताएंगे कि इसके लिए जैसे रोडी हो गया रेता हो गया जो बनाते हैं इसके लिए आप खुद खुद नहीं मेहनत किया कि घरवालों की मदद की घरवारों ने भी हेल्प किया सर मम्मी पापा मतलब कभी हम जैस है अकले करता हूं स्टाइं स्टाइंग में मैं जैसे मेरी शुरूपर हो चेस्ट के लिए beना था तो लगबग लगबग आपके पां जो भी नाम बतायेंगे कि क्या क्या चीज आपने जैसे पुश के लिए हाथों के लिए पैड़ों के लिए चेस के लिए क्या किया बनाई आ वहाथ आ बिल्कुल नाम बनाई हुई है जैसे मेरे पास सबसे ले तो जैसे मैं मसब के लिए हो गया, इस चीजों के लिए मैंने डंबल का जो वेट बनाया हुआ है, वो डिफरेंट डिफरेंट बनाया हुआ है, जैसे पांच केजी का अलग हो गया, 10 केजी का अलग हो गया, 15 केजी का अलग हो गया, और एक 20 केजी का भी है, तो अलग-अलग स लिए खरतके से लिए मैं धुताइघ है। सबस्क्षाइब टीजय को है, ईस के सबस्क्राइब करे जियसे चांडा मेरे काडियोन की अगसरआई उगाउगी, मैं एइस लाइ उन चीजयों को यूजी करता हूं, और साथी साथ मेरे घर पर आपको देखे आपको ने देखे होंगे बाटर पर मैं बैलेंसिंग करता हूँ वो मैं तब ही करता हूँ उससे क्या होता है हमारा जो माइंड सेट है वो बिलकुल हम फोकस कर पाते हैं उस चीज के लिए यह चीज मैंने भारत के पुरानी मार्शल है सर उस चीज से मैं यह चीजे सीख रहा हूं सर रहा है हमारे साथ जुड़े है हिमाचल के वाइपर के नाम से सुपरसित हमारे कमल कांतराना जी जो हमारे हिमाचल से और रामपुर से शिमला से तालुक रख जिनोंने अपने जो है अपने ही त्वारा जो है इनोंने एक ब तो इस पेज से जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार तो मैं आपनों से निवेदिन करता हूं जब भी हमारे किनौर प्रक्रेश से जुड़ते हैं तो सबसे पहले आप शेयर की चलिए हम और भी गतिक दियां हमारे अतिकी से जानते हैं अब आप जो है गाओं से गाओं चुड़ने में आपने कोई पीश रखा है जैसे कि समय निकालना पड़ता है आदमी को आज के टैम में ऐसा है कि पेट भी कमाना है रोटी भी कमाना है तो आप कि लिए कोई निश्चित और शुल्क रखा है जो बजार से कम हो और जो है उसका फिटनेस ही बनाने तो इस पर जुरूर आप प्रकाष डालें बिल्कुर सर यहां पर मैं एक बात बताना चाहूंगा जैसे कि आपने बताया अभी कि मैंने कोई फीस वगरा रखी हुई मेरा जो यहां पर अभी तक जो भी आया सर मैंने किसी से कोई फीस नहीं लिए और नाई मैं लूँगा यह मेरा एक खुद का यह सर इन फ्यूचर मेरी मेरी एक ऐसी सोच है सर कि मैं यदि कोई जिम ऐसे ओपन करूंगा तो वहां पर मैं सभी को फ्री में ट्रेनिंग दूंगा लेकिन समय निकाला पड़ता है समय आपको देना पड़ मेना आपका व्यथित होता है मैंको वहां पर मैं किसी धर बहुत को बहुत को बहुत बहुत के लिए जो अंके लिए अप पईंगे और यूआओं के लिए पर आया के लिए समंदित करमेका तो इसमें आप कितने उमर के तक के बच्चों को आप लेते हूँ सर इसमें जैसे मैं बताना चाहूंगा यहां पर यह जो सेल्फ डिफेंस की यह जो ट्रेनिंग है सेल्फ डिफेंस जरूरी नहीं है कि यह लड़कियों के लिए जरूरी सर आपने देखिये होंगे सोशल मीडिय पर आपने वीडियो देखी होंगी कि काफी सारे आज के समय में जो बच्चे भी है मैट्रिक लेवल के बच्चे प्लस टू लेवल के बच्चे हैं उनमें भी यह चीज़े होती है कि ललाई जगड़ा होता है तो यह जो चीजे हैं, यह एक छोटे लेवल से जैसे 6th class से लेकर, या 3rd, 4th class से लेकर, वो सभी इस चीज में आते हैं, या college level के होगे, वो सभी होगे, मैं उन सभी के लिए यह training देना चाहूंगा भी, मैं इसके camp लगाऊंगा, वो school by school लगाऊंगा, और college by college लगाऊंगा, य मेरी एक सोच है, इसमें ऐसा कोई नहीं है कि age का इसमें कोई limit है, क्योंकि यह self defense की यह जो चीजे हैं, यह हम सभी के लिए भी जरूरी है, मेरे उपर attack हो सकते हैं, आपके उपर attack हो सकते हैं, किसी को बभी हो सकते हैं, तो वो चीजे, martial arts की जो चीजे हैं, वो काफी अच्छ की बताई हुए हैं, नहीं वहाँ पर, यह बहुत पैतरे ना, तो दर्शकों से हम यही निवेदिन करते हैं, कि हमारे जो आतिती है, कमल गांत राना जी, इनका यूटूब चैनल है, दवाए पर, उनको जरूर, राना दवाए पर, जरूर सब्सक्राइब करें, तो सर आपन लोगों का समर्थन मिल रहा है, क्या आप आपका खुद का अपना ही यह सोच है, या फिर अन्य लोगों भी आपके साथ इस अभिहान में जुड़ रहे है, जैसे आपके पंचायते होगे, मोहले होगे, आपके गावाले होगे, आपके रिष्टेदार होगे, तो किन किन का स तो उसके बाद में काफी टाइम बाद मैं सोचल मीडिया पर आया था तो उसके बाद मतलब यह मेरी खुद की एक सोच बनी हुई थी कि मुझे योवाओं को एक नशे से दूर होके फिटनस की गति वीडियो में कैसे भी डारना है मतलब उनके लिए एक मैसेज देना है सरा और जैसा कि आप बता रहे हैं कि मुझे इसमें किसी का सपोर्ट मिल रहा है इसमें फिलाल मुझे पुलिस प्रशासन का भी वैसे काफी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है सर जो भी मेरे कॉंटक्ट में सर जो भी है और society में लोग भी मुझसे जूनना चाहते हैं, काफी सारे लोगों के मेसेज आते हैं, कि हम भी आप एपके साथ जूनना चाहते हैं, तो मैंने काफी सारे group भी बनाए, तो खुद के डम पर जतना मुझसे होगा, मैं वो चीज करूँगा सर्थ, बाकी मेरी एक कोशी से सर्थ, यहां पर मैं सभी लोगों के लिए बताना चाहूंगा आप इस पेज के माध्यम से कि जैसे आज के समय में यह जो नशा है इसे हम कैसे खतम कर सकते हैं चलो भले हम इसे खतम ना कर सके पर हम इसके लिए कुछ तो कर सकते हैं जैसे मैंने यह कदम उठाए यदि मेरे जैसे सौ पुरे हिमाचल प्रदेश में जड़ी एक एक युवा भी आगे आएगा तो हमारा हिमाचल कहां से कहां जाएगा तो इसमें हम सभी को आगे आने की जरूरत है इस्पेशली यूथ को जितना जाज़ा हो सके क्योंकि आज के समय में युवा नशे से बिलकुल बरबाद हो रहा है और साथ ही साथ यहां पर मैं कहना चाहूंगा माताओं बेहनों को वो सबसे पहले इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं हम सभी को मिल जुलकर इस नशे को हम खतम कर सकते हैं आपके अेने वीडियो देखा और आप अभी बैठे होो तो तिरंगा आपके साथ साथ चलता है इसका कोई मैसेज है क्या? इसका मैसेज हो यह जो नशेज की गति वीडियो में जालाव में ज़ादा हिस्स्सा ले बहुशे में आपकी आपकी बहुशे सर वर्तमान में जिम के साथ साथ और कौन सी योजना है जैसे जॉब हो गया या फिर शादी का हो गया कोई इसा अभी आपने प्लानिंग जो बहुशे में आपने बनाया हो जी सर अभी फिलाल में स्टडी कर रहा हूं सर अभी में कम्पि और यह आपसे जानना चाहूंगा और सच बताना कि जब आप यह जो आप अइक्विमेंट बना रहे थे तो घरवालों से कितनी गालियां सुनी घरवालों से मैंने बहुत गालियां सुनी जरुएं कि यह क्या बना रही है क्या है मतलब उस चीज के लिए नहीं इसा कुछ भी इतना खुबसूरत बनाया है जिसमें आपने तिरंगा का भी उपयूग किया हुआ है और बहुत बैतरी आपने हर्चीज बनाया तो सबसे ज्यादा डांट किसे मिलता था पीता जी से या माता जी से इसलिए कि वह भी हमारे फ्यूचर के प्रति अवेर रहे सर वह भी चाहते कि हम कुछ आगे इतनी हमने अजुकेशन लेए कि हमारा बेटा अच्छा करें कुछ वह एक डांट नहीं होती है प्यारी समझेंगा सर वह मैं आपके पास बहुत सारे जैसे आवाड है बहुत सारे आ आपका नाम है इमार्चल के बनावा तो अब मदर फादर की क्या वह रहती है आपके प्रति आज के समय में यदि मैं आज के समय की बात करूं तो सर मम्मी पापा को भी काफी अच्छा लगता है आज के समय में आपने आप वीडियो भी देख सकते हैं और आज को भी मैं कहना इसलिए बात मैं बताना चाहूंगा आज तक मैंने वह चीजे कभी फॉलो नहीं की सर एक स्पेशल जो डाइट होता है जिम का जो डाइट होता है, वो मैंने आज तक कभी फॉलो ने की सर, मेरा जो भी चलता रहा है, वो बिलकुल naturally जैसे, तीन टाइम तो मेरा ऐसा ही कि फिक्स टाइम बना हुआ सर, खाने का, सुबा और दोपेर और रात के टाइम सर, और बीच में मैं कभी snacks लेता हूं, एक दो लेता हूं सर, वो भी कभी यदी मिले, यदी ना मिले तो ऐसे सर, और तीन टाइम ऐसा है कि वो फिक्स टाइम है सर, तो यहां आपने देखा दर्शकों ने कि किस परकार ते एक अनुखा जिम है और यहां डाइट भी उस परकार का नहीं है, जैसे आम जिम का वाले बोलते ह इतना केला खाना है, इतना अंडे खाना है, तो ऐसा कुछ नहीं है, गाओं की अनुसारी, जैसे गाओं का जिम है अनुखा और गाओं का डाइट का अनुसार, जो गाओं में उपलब दोता है, जैसे घर में, उस परकार से आपको खाना है, और ज्यादा इतना आपने आपक के साथ दूद के साथ कौन सी चीज़ है जो आपने एक न्यूटिशन बताया जैसे मैं पोर रहा हूं जैसे कोई फूर्स लेना है जैसे केला हो गया उस चीज को फूर्स दूद के साथ ले सकते हैं वह बहुत ही ज्यादा हेल्दी होता है यह कोई पतला भी है तो उसके लिए काफी अच्छा रहेगा हो उसमें आप कर सकते हैं क्योंकि उससे क्या होगा हमारी बॉड़ी का जो मसर वह अंदर से तो आटोमेटिकली फिर हमारी बॉड़ी अच्छे से बीड़ अप होगी या कोई भी फूर्स हो गया है जिए बहुत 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 पैतरिन युवाओं क लिए खासकर जो आजकल जैसे आपने देखा dar अजिप का बहुत एक बुल्फिक यह उपने बात कर चूरे औज के समय में यूवाओं को तो सबसे में डूब चुके हैं क्रिप्या मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप सभी उस नशे को टाइम पर छोड़ दें क्यूंकि उससे आपकी बॉडी का सरवनाश हो रहा है और आपकी फैमिली आप से कितनी दुख दुख में होगी वह आप सभी जानते हैं और यहां पर सर हमारे पास एक आयरवेदिक प्रोडक्ट है सर हमारे पास वह नशा छोड़ने का प्रोडक्ट है सर वह बी लाइफ का प्रोडक्ट आता है सर तो उस चीज को भी दो तीन महीने हुए सर मुझे वह कंपनी जोइन करके मतलब अभी तक दिये तो नहीं सर मैंने किसी को अभी मैं काम कर रहा हूं सर अभी डील करने वाला हूं सर मैं उसका सरूब बहुत खुब मेरी एज पच्वास साल की है और मेरे उमर के काफी लोग होंगे जो इस उमर में मैंने अपना वेट कम करना है अपना पेट कम करना तो शुरुआती तो और कौन सा मुझे जिम करना पड़ेगा इस पर फड़ा सा आप बताएं बिल्कु बिल्कु सर्थ सबसे पहले तो सर में जो रहता है हमारा हमारी बॉड़ी के लिए तीन चीजे बहुत जाला जरूरी है सबसे पहले आपका जो एकसरसाइज हो गया यह बहुत ही जाला जरूरी है और दूसरा आपका नेंद लेना और तीसरी है आपकी डाइट और यह लोगों का यह सवाल आता है कि मैं पांच रोटी खाता हूं, मैं छे रोटी खाता हूं, या लंच में हो गया, मैं सुबह इतनी रोटी खाता हूं, और फिर भी वो खाना उनकी बॉडी में नहीं लग रहा होता है, तो यहां पर मैं उन लोगों के लिए, सभी के लिए कहना चा बार बार लेने का मेरा जो मतलब है, जैसे आप एक बार छे चपाती आप जो ले रहे हैं, वो आपको छे नहीं लेनी है, जारा से जारा हो सके तो दो या तीन चपाती आपको लेनी है, और साथी साथ यदि आप यहां पर exercise करेंगे, तो आपकी body में वो खाना भी बिलकुल चाहूंगा मैं, कि आप सभी हलकी हलकी कोई न कोई physical activity, यहां पर आपका yoga हो गया, आपका कुछ भी हो गया, मैंने इस पर special एक video भी बनाया हुआ है, कि शुरुआत में आपको कौन-कौन सी exercise करनी है, जरूरी नहीं है कि आपको हमारी तरह ऐसे डंबर और तो आप नहीं उठ सकते हैं, मतलब अपनी capacity के हिसाफ से जैसे push up वेरा होगे, या रसी कूदना होगे, मतलब कोई भी आपको physical activity करना है, या आप कोई खेल खेल रहे हैं, जैसे badminton वेरा हो गया, वो भी एक physical activity आती है वो भी, या walking हो गई, हलका हलका सा walk कर सकते हैं, सीडियों में walk कर सकते हैं, वैसी काफी सारी चीजें हैं, जिने आप यूज कर सकते हैं, और diet का आपका man road रहता है, आपको अपना खाना थोड़ा divide करना है, एक बार आपको इतना खाना नहीं डारना है अपने body में, नहीं तो वो अंदर ऐसे जमा हो जाएगा, वो अंदर से हमारे system को ख्राब करता है, कि बहुत कुब रहाना सर, आपने oily चीजों का यहां जिकर किया है, तो oily चीजों में बहुत परेज कहा है, लेकिन घी कहते कि घी जो body को muscle करता है, तो यह इसे हमें कितना लेना है, क्या इसे भी नहीं लेना है हमें अपने भोजन में, जी बिरकु सर, घी पर मैं बात बताना जाओंगा, मैं खुद भी घी लेता हूं सर, मेरे घर में गाये सर, तो उस चीज को मैं भी लेता आ रहा हूं, यदि आप physical activity या आप exercise वगएरा कर रहे हैं, तो वो काफी अच्छा रहेगा वो आपी body के लिए, क्यूंकि उसमें healthy fat भी होता है, काफी अच्छा है वो हमारी body क खराब कर देगा, उसे आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में ले सकते हैं, या weekly दो तीन बार हो गया, या दो बार हो गया, जारा से जादा, यदि कुछ लोगों का ऐसा लगता है कि इसे मारी body में मोटापा आए गया, या आप exercise नहीं कर रहे हैं, तो वो मतलब आपको उसी इ लेना है, ऐसा कुछ नहीं कि ये चीज अवाइड करनी है, जे शराब और जिम, इन दोनों का तालमेल आपकर थोड़ा सा बताएंगे, जैसे मैं जो है, शाम को दो तिन प्यक लगाता हूं, और रोजाना जो है, मैं सुभा जिम करता हूं, तो ये कितना फाइदे मंद है, कि ये पूरी तरह जैसे दो तिन प्यक की ये जो बात आती है, सर्फ पूरी तरह ये से कोई भी बता सकते हैं, वो हमारी बॉड़ी के अंदर का हमारा जो सिस्टम है, वो डैमेज हो रहा है, और एक तरफ से हम एक्सराइज कर रहे हैं, तो उस चीज से हमारी बॉड़ी का वो होगा, ना हमारा वेट गैन वर ये कोई भी चीज नहीं होगी उस समय, तो उस चीज को हमें अवाइड ही करना पड़ेगा. अपने हमारे किनौर अब तक पेज में बहुत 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 बाइद विश्यों को आपने बताया, तो अंतिम जाते-जाते कोई ऐसा आप मैसेज और जो हमारे किनौर के हिमाचल के युवाओं के लिए देना पड़ते हैं, और बुजरुगों के लिए भी कोई ऐसा सबसे पहले अपनी डाइट उसको थोड़ा इंप्रूव करें जैसे मैं अभी आपके साथ जो भी लोग मुझे देख रहे हैं मेरी इन बातों को आगे शेर करें ताकि हमारे माता पिता वो भी अच्छे रहे सबी स्वस्त्रे उनसे भी कोई न कोई फीजिकल अक्टिविटी करवाएं कुछ भी करवाएं ऐसे वगरा हो गया कुछ भी हो गया ताकि वह बी एक अच्छी लाइफ जिए वह भी कि अपना एक और एक जिकर क Game धा था अच्छी निने और एक जो जिम करना चाहरा है तो उसके लिए समय प्राता का समय कितने विज़े से कितने विज़े तक सही रहता है की कि यहां पर मैं बात बताना चाहाँ का सर जैसे अच्छी जो नीन हो आठ गंदे की नीन तो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है हमारे लिए क्योंकि यदि हम वो प्रॉपर वो नीन नहीं मिलेगे हमारी बॉड़ी के लिए तो फिर हम चाहिए आप वेट गहन कर रहे है या कोई पतला है वो मोटा नहीं हो सकता है क्योंकि हमारी बॉड़ी की जो ह जरूरी है वो और सुबा मॉर्निंग में यदि किसी की फीजिकल एक्टिविटी में आदत पर जाती है तो काफी अच्छी बात है तो मेरी तो रिक्वाट्स रहेगी सभी से की आप एक अच्छी आदत डालें सुबा जल्दी उठें एक्सरसाइज करें फिर अपने दिन की शुरुआत करें जैसे आपने एक हरा बरा और बिलकुल बैतरीन जिम बनाया है जो गाओं के हिसाब से और जो है अपने बोड़ी को बनाने के लिए बहुत बैतरीन कम खर्चे में अगर इसकी बनाने की विधी आप से कोई सीखना चाहे तो इसके लिए आप क्या उनके बनाया है या मैं एक शौट में एक लाइन बताना चाहूंगा यदि ऐसी कोई बनाना चाहते हैं कोई घर में ऐसा कोई जिम बनाना चाहते हैं आप की जो रोडी रेत होगी सिमेंट होगी इन चीजों को इकठ़ा करें तो उस चीज से पिर टेक्नीक देखे मेरी यूटुब चनल पर कैसे कैसे मैंने वो चीजे बनाए हुई है एक हमें जो COB लफ जो बार होती है लटकने के लिए जो बार होती है जो रिक्रेटमेंट मैं जारे हैं युवागा हुए उनके लिए कहना चाहूँगा मैं तो आप उस तरह का बना सकते हैं या लकड से भी बना सकते हैं दो लकड इस तरह के और एक ओपर हो गया वो लटकने के लिए काफी अच्छा होता है वो यदि किसी के पास पाइप वह रहा नहीं मिल पाते हैं वैसे तो हो जाते हैं यदि कोई असे बनाने की चुक है तो मेरे YouTube channel पर देख सकते हैं कि कैसे कैसे मैंने चीजे बनाई है कैसे बना सकते हैं जो भी आप से मतलब जो हमारे जिम से संबंद जानकारी लेनी है तो सारा आपके YouTube channel में ही मिलेगा मेरी सारी information जो भी information चाहिए सर मोटापा किसी को कम करना वो भी है हर एक चीज जो चाहिए सर वो A to Z information है या यदि किसी को कोई नई वीडियो बनानी है तो वहां पर मुझे comment करके बता सकते हैं या मेरे सोशल मीडिया पर मेरे जो अकाउंट है फेस्वुक के माध्यम से इस्टाग्राम के माध्यम से राणा दवाई पर आपको चार्च करना है तो उस चीज को आप देख सकते हैं हर जगा योट्यूब हो गया कहीं पर भी हो गया बहुत बहुत आभार सर आज आपने हमारे किनोर अब तक पेज के लिए समय निकाला तो हमारे किनोर अब तक पेज में आप जुड़े कैसा लगा सर थोड़ा सा बहुत अच्छा लगा सर मुझे थोड़ा मैं आप एक एक बाल बताना सर मैंने आपको क्या बोलते जो आउडिय दिया है और बधाई के अनुसारी सारी वो है सबने बधाईयां दिये जी जी सबी को मेरा प्यार भरा नमस्कार कि आप सभी मुझे हमेशा सपोर्ट करते रहें आपके सपोर्ट की वज़े से ही मैं आज यहां तक आया हूँ और आगे आपने समय निकाला हमारे किनोर अब तक पेज के लिए तो दर्शंगों को बताना चाहता हूँ हमारे साथ आज जुड़े है हमारे हिमाचल के जो है एक अनोखा जिम जिनों ने बनाया है रानदा वाइपर तो उनके साथ आप रूबरू थे तो इसलिए फिर दुबारा कभी को मंच में बुला कर लेकर आएंगे तब तक के लिए नमस्कार सुपरातरी आपके पास पिश्व हो रहा है सरे चल्ड़नी रहा है आपने समय निकाला तो मिलते आगी फिर कभी नेक्स्ट एपसोर में नमस्कार जी नमस्कार से जी बहुत बहुत थैंक्यू सर्व हमारे हिम हिमाचल के जिन्होंने एक बैतरीन जिम जो है अपने कम खर्चों से बनाया हमारे आज कहते थी राना दावाए पर तो ऐसे ही हम अपने घर में बहुत सारे एक्विमेंट जो है समय सिमिंड सरिया जबल आदी से हम बना सकते तो कैसे कैसे उन्होंने यहां पर जिम मुनाया अपने इस वीडियो में देखें और मैं कि अब तक पेज के द्वारा सभी दर्शकों का अभार प्रकट करता हूं और हिमाचल पुलिस का और कि जिन्होंने जो हमारे पेज को जो है खोलने में ज्यादा समय नहीं लगा है क्योंकि आपको पता है जब भी कोई इस प्रकार का इस वहता है तो कई महीने लग जाते है कि अभी हमाचल पुलिस बैंड का भी पेज है को गवा था उन्हें साथ मेने लगे और हमारा पेज को कम से कम पंद्रा धिन लगे तो यह हमारे किनो अलब तक टीम का भी जिन्होंने रात दिन मैनत किया इस पेज को जो है इस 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 को जो है ठीक करने के लिए